तो भैया सबसे पहले माफ़ी चाहता हूं इस रंगीन रात को आप लोगों को डिस्टर्ब करने के लिए। देखिए रंगीन रात क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि साउथ अफ्रीका वर्सेस इंडिया का मैच है और इंडिया ने इतना बड़ा रिकॉर्ड बना दिया है आज टीम इंडिया के लिए कि साउथ अफ्रीका के आगे 280 प्लस का टारगेट बना दिया। तिलक वर्मा की सेंचुरी, संजू संजू सैमसन की सेंचुरी और अभिषेक शर्मा की जो है बढ़िया स्टार्टिंग टीम इंडिया के लिए। देखिए मैच तो जीत गया है इंडिया साउथ अफ्रीका से इसमें, लेकिन ब्रेकिंग न्यूज़ क्या है जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूं। ब्रेकिंग न्यूज़ ये है दोस्तों कि पाकिस्तान ने जो है कल एक अनाउंसमेंट किया था जिसमें उन्होंने कहा था कि चैंपियन ट्रॉफी टावर जो है वो स्टार्ट होगा इस्लामाबाद से और इसी तरह होके सिटी टू सिटी जो है होता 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 मुजफ्फराबाद और सकरदू और ऐसे ही पोक के साइड भी ले जाया जाएगा। लेकिन जैसे ही ये खबर वायरल होती है, ये खबर बीसीसीआई तक पहुंचती है। देखें कहते हैं दोस्त का हाल ना पूछो लेकिन दुश्मन पे नज़र हमेशा रखो। Well done BCCI, well done भाई, तुम लोगों को तुम्हारी माँ का दूध हलाल हो। क्या भाई ज़बरदस्त निशाने पे तुम लोग नज़र रखते हो भाई। उसने बीसीसीआई ने सीधा सीधा जाके आईसीसी के आगे कंप्लेन कर दिया कि भैया ये क्या चक्कर हो रहा है, ये कहाँ ट्रॉफी लेके जा रहे हैं, हमारे घर लेके आ रहे हैं ये ट्रॉफी, या हमारी जमीन पे ये ट्रॉफी घुमाएंगे, अब तुम पोख में लेके आओगे ट्रॉफी, तुम्हें ये इजाजत दी किसने भाई? तुम अब चैंपियन ट्रॉफी को पॉलिटिक्स की तरफ खींच रहे हो। वो जो हम पाकिस्तान नहीं जा रहे वो जो है वो सिक्योरिटी इशू है, उसमें कुछ और रीजन है, लेकिन ये जो तुम पोक के साइड लेके जा रहे हो इसका जवाब कौन देगा? उन्होंने जल्दी से जो है वहीं पे बैठ के जो है ऑब्जेक्शन लगाया और आईसीसी को जल्दी फ़ोन लगाया, उन्होंने जल्दी मीटिंग बुलाई और पटाख से सब भाग के आया और बेटे जय शाह क्या कि सर हो क्या गया इतनी रात को? उन्होंने कहा कि खबरदार भाई, ये जो तुम लोग कर रहे हो या करने दे रहे हो, तुम लोगों को इजाज़त किसने दी भाई, इजाज़त किसने दी? तुम लोग जो है वो ट्रॉफी अभी पोक के साइड लेके जाओगे, वहां घुमाओगे तुम लोग ट्रॉफी। ये तो जब आईसीसी ने देखा उन्होंने पटाख से फोन उठाया और लगाया पाकिस्तान को कि पागल वागल हो गए हो क्या, पागल के बच्चे हो क्या? अरे भाई तुम्हारा दिमाग सटक गया है, तुम्हारा माथा सटक गया है, तुम ट्रॉफी को पॉक की तरफ कैसे लेके जा सकते हो? तो जल्दी से जो है वो आईसीसी ने लेटर लिखा, स्टैंप लगाया और सीधा पाकिस्तान भेजा कि इंसान के बच्चे बनो, अगर ट्रॉफी एक कदम भी उस साइड गई ना तो पाकिस्तान के क्रिकेट का खात्मा कर देंगे हम। ये शब्द बीसीसीआई के नहीं है, ये शब्द आईसीसी के हैं।
क्योंकि आईसीसी कहता है कि भैया क्रिकेट में पॉलिटिक्स ना हो, हमेशा आईसीसी यही चाहता है। तो उसने ये जो पाकिस्तान की जो शैतानी हरकत थी ना, वो समझ गए, क्योंकि आईसीसी को भी समझाना बड़ा मुश्किल है, मोटा दिमाग है, वो क्या ही समझेगा भाई। पोक अभी जो है ट्रॉफी लेके जा रहे थे ये लोग, या इन्होंने प्लानिंग बनाई, लेकिन पाकिस्तान ने प्लानिंग इसी बनाई तो पहले से थी, लेकिन बताई इसलिए थी ताकि बीसीसीआई को जलाए। अब बीसीसीआई बोलता है यार अब बेटा बाप को जलाएगा, तुम हमको पागल बनाओगे। उसने भाई दो सेकंड में जो है बीसीसीआई ने जो है पूरे आईसीसी को हिला के रख दिया। और भाई और आईसीसी के ये ऑफिस में ना जो लोग सो रहे थे उनको भी नींद से जगा दिया। भाई को पजामे में भाग रहा है, को बनियान में भाग रहा है, वो कहाँ भाग रहा है, भाई हो क्या गया। भाई बीसीसीआई ने कहा मुझे दस मिनट के अंदर रिपोर्ट चाहिए, दस मिनट के अंदर। और आईसीसी ने दस मिनट क्या छः मिनट के अंदर उसने पूरा बना के मोहर स्टैंप लगा के पाकिस्तान जो है भेज दिया। उनको कहा कि खबरदार भाई, ये अभी तीन चार घंटे पहले की न्यूज़ है भाई। उन्होंने कहा खबरदार अगर तुम लोगों ने ऐसा किया, और अगर ऐसा किया तुम लोगों ने तो मेरे ख्याल से पाकिस्तान का क्रिकेट जो है ये इसका लास्ट हो जाएगा, एंड हो जाएगा। पाकिस्तान क्रिकेट तो पहले ही एंड हो चुकी है और भी एंड हो जाएगा। और साथ में भैया एक चीज़ और भी बताता चलूँ कि कॉन्ग्रेचुलेशन जो है इंडिया इस टाइम मैच जीत चुका है। मैं अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बहुत बहुत बधाई हो, दिल से बधाई हो। आज दोनों भाई बड़े खुश हैं, बड़ी मस्त नींद आएगी आपको और हमें। हमने आज पाकिस्तान के अंडर 19 टीम को सौ रनों से हराया और आप लोगों ने जो है साउथ अफ्रीका को सिर्फ हराया नहीं, सीरीज़ भी जीता, हराया भी, और एक बहुत बड़ा वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है अपने नाम कर लिया, बहुत बड़ा। ये देखें ये नौजवान लड़के हैं भाई, तिलक वर्मा, अभिषेक शर्मा, ये संजू सैमसन, ये कौन है? बोलते हैं ना आईपीएल टैलेंट, आईपीएल टैलेंट। अब बताओ आईपीएल टैलेंट, एक ने बारह छक्के और एक ने चौदह छक्के मारे हैं। चौदह छक्के पाकिस्तान ने पिछले तीन साल के अंदर ग्यारह टीम ने, ग्यारह बंदों ने टीम में मिल के नहीं मारे, और उन्होंने एक इनिंग में जो है एक ने बारह, एक ने चौदह छक्के मारे। अगर हम चारों मैच की बात करें तो शायद हर एक बंदे ने बीस बीस या तीस तीस छक्के मारे हों। तो लव यू दोस्तों, बहुत सारा प्यार। और चैंपियन ट्रॉफी का टावर जो है पाकिस्तान को रात ही रात को अभी जो है खबरदार कर दिया। अब जो न्यूज़ कल आएगी वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। चलो अब रात को आप लोगों को डिस्टर्ब किया, जो काम कर रहे थे उसको कंटिन्यू करो भाई, क्या पता क्या कर रहे थे तुम लोग। <laughs> मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, बाय बाय।